गोविंद नागाउर से हमारे साथ स्वागत है गोविंद आपका नमस्कार मेडम हाँ जी नमस्कार सवाल कीजिए सवाल मेरी उमर है 17 साल जी 17 साल उमर है और मेरी कमर में बहुत ज़र्द रहता है ठीक है अच्छा में देखिए ये उमर में शायद ही कोई ऐसा हो वो शेर है ना कि या तो दीवा ना हसे या तू जिसे तवफीग दे वरना इस दुनिया में आकर मुस्कुरा सकता है कौन इस उमर में दाएद होता है चालिस के बाद कभी भी हम बीमारियों के चपेट में आते हैं अगर मुस्तकिल इलाज चाए थोड़ा सबर वाला होना और रोजाना फाइदा तो आप करी रहें कभी दर्द की गोली खाली कभी नहीं खाई रोज खानी पड़ती है किसी को सालों खानी पड़ती है किसी को महीना तो आप एक गौन सिया आता है रो मैटेरियल है वो सो दो सो ग्राम खरीदें और आप आदा आदा ग्राम खाना शुरू करें सुबा शाम मैं उम्मीद करता हूँ कि 100-200 ग्राम गौन जो ले और इनके खतम होने तक आपको दर्द का फायदा होना मुम्किन है एक बात में सास तोर पर कहना चाहता हूँ कि वेस्टन टॉयलेट दर्द वालों के घर में होना चाहिए उमर दराज लोग हैं उनके घर में वेस्टन टॉयलेट जरूर होना चाहिए और बहुत महनत ना करें ये उमर मैं भी समझता हूँ मैं जवान हूँ आज तक और कुछ भी कर डालता हूँ लेकिन मुझे मालूमात है मैं किस तरह समाल लेता हूँ आप नहीं समाल पाएंगे तो अब ज़्यादा वजद ना उठाएं ज़्यादा काम ना करें आराम करें उपर वाले को याद करें उसको राजी कर ले चलिए नेक्स श्कॉलर है रेनो का कोटा से हमारे साथ स्वागत है रेनो का आपका अपके हजबेंड को नहीं हमारे छोटी बहन है इनको टीक है उम्र बताइए कउमेर तीस पैटी फरक्ती हुए ठीक है हाँ देखिए अलसर वालों के लिए बहुत अच्छी दवा है पत्थर बेल यानि बेल पत्थर जब भी मिले खाएं और पानी खूपी है पत्थर बेल का मौसम नहीं रहे तो बेल का मुरब्बा भी मिलता है और कभी-कभी यह अरंडी का ते परेश करें तो आपका ठीक होना मुम्किन है तो चलिए आपको बस परेश करने हैं फिर देखेगा आप कैसे सेहतमंद हो जाती हैं दर्श को यही तो आप लोगों को बार-बार बताया जाता है कि आप लोग घरे-रू नुसकिया अपनाईए यूरानी पद्धिती से और बहुत सारी ऐसी बाते होती हैं जो आप लोग जान सकते हैं इस कारक्रम से जुड़के हकीम सहाब जरूर आप से जानना चाहूंगी एक वो बहुती सटीक नुस्का जो लोग अपना के अपने घर से बाहर निकलने को तैयार हो जाएं परिशान हैं लोग उन्हें लगता है कि अब तो कोई भी संक्रमन कोई भी महामारी उनको जकर सकती है जितना भी हो सके गरम पानी पी यह एक अच्छा नस्का है रिसर्च के मताबिक आज भी यह सबसे अच्छी दवा है और जिन लोगों के हालात अच्छे हैं उन्हें चुटकी सुबह एक यह दो चुटकी शाम पानी से लिया करें आपको हिफाज़त मिल सकती है इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर से बात कर लेते हैं जी नमस्कार स्वागत है आपका गाव विदेट सरे दिला सिल्षा से पप्पूरा मगाट बात कर रहा हूं मैं जी हां जी बता दीजे अपनी एद मेरी चौंती साल जी है ना आपका पानवान तो खाते होंगे ना तो यह पनवारी जो चूना की बोतल बेचता है ना 4-5 रुपे की यह खरीद दीजे और इसमें से एक चावल के वराबर चूना एक गलास दूद में मिला लिया करिए और हफते में ए अगर हमारा पेट खराब हो तो हमारे पेट के बुखारा दिमाग को चड़ते हैं पेट ही कर लिजे सर अपना पच्छा हुए हो जाएगा ऐसा मैं आपको सवरा दे रहा हूं। यह अभी मैंने एक नस्खा बताया था यह बहुत ननस्खा सौफ, सौट, जीरा, अजवाइन, धनिया और एक चीज ज़रा मुश्किल से मिलेगी आप कोशिश करके ले रहा है क्योंकि यह इसकी एहम चीज है कलाउंजी का एस्टेक कलाउंजी का एस्टेक या नमक कलाउंजी भी कहते है सौसो गिराम सब यह लेके घर में पाडर बनाएं और एक चमच सुबा खा के दफ्तर जाया करें और एक चमच आके दफ्तर से खालिया करें खाने के बाद आपको पेट का सिस्टम, पेट का निजाम इतना जबरदस्त खब गैस कैसी थी, आप भूल भी सकते हैं कि गैस हुआ करती थी मुझे और इस सर्दत का भी ठीक होना मुमकिन है नेक्स कॉलर है संजीव हमारे साथ, स्वागत है संजीव आपका नमस्ट कार बिल्दम जी बताइए जी आदाब, बहुत कम वक्त थे तीजी से पूछिए आचा एक तो मेरा बेटा है चोबीस साल का ना उसके पैरों में बहुत ज्यादा जलन रहती है और उसका थोड़ा पेट भी खराब रहता है और दूसरा मेरा है, मेरी उमर 55 साल है मेरे ना पेट के नीचे जांगों में बड़ी खुजली सी रहती है खासतर गर्मियों में और यह उमर्द की मौसम में ठीक है बेटे के लिए आधा गिराम सुबा आधा गिराम शाम गौन सिया है, एक रौ मेटेरियल है कुछ दिन दीजे, बच्चे का ठीक होना मुमकिन है आपके लिए एक चमच अलसी, हलकी सी बुनी हुई और एक चुटकी, खाने का सोड़ा रोज आना एक बार जरूर इस्तिमाल करें आपको भी फाइदा होना मुमकिन है हमारे साथ शमशेर हैं पंजाब से, स्वागत है आपका हाँ जी, अब्रसाव, अदाव अदाव, शमशेर जी हाँ जी, मैं जैतून का सिर्का मगवाय है और मैं काड़ी गूंद के बारे में पूछना था इक कौन से पेड़ की होती है अच्छा अच्छा, और कोई स्वाव राव राव है हाँ जी, मेरे गदूर बड़े हुए हैं, बड़े हुए हैं परोस्टेट की है, यह राद को पिशाव भी बारबार रखता है उसके रावाले प्तावार मनता जी, ठीक है अच्छा देखिए, काला गौन जो है, वो आबनूस नाम का एक पेड़ का हता है आबनूस उस पेड़ को कहते हैं, जिस से बांसरी बनती थी कभी पहले यह प्लास्टिक और दूसरे तरह के चीज़े नहीं थी, जिन से बांसरी बनाई जा सके जो आबनूस का पेड़ होता, जो काला होता है बिलकुल उसकी लखड़ी भी काली होती है, काली-काली आपने कभी पुरानी वांसरी देखी हो तस्वीरों में हैं, या याद़्गारों में, तो आबनूस के पेड़ का होता है गौंद सिया कहते हैं और काला गौंद भी कह सकते हैं और आपने वो सिर्का मगाया है आप उसे जेतुन का सिर्का उसे इस्तिमाल करेंगे तो आपके प्रस्टेट की भी परिशानी ठीक होना मुम्किन है चलिए नेक्स्ट कॉलर है सीमा यूपी से हमारे साथ स्वागत है सीमा आपका नमस्कार जी नमस्कार जी आदा फर्माईए अच्छे नमस्कार नमस्कार आप सीमा जी बताईए क्या सवाल है सुष्ट रखिटमर नमस्कार नमस्कारश को बंड़ के रहा है तो मेरा इसमें ऐसमारे से लियुम्किन तुम मैरे काईए टियुम्किन आपके माच्छा आपकार पारगी लेकिन इसके इसका अशाभी परक्ता पड़ाया है लेकिन फिन में बले में घर्जाव जाद रहे दिये अब अपस्जिवर्ण जाद भी ने तोड़ा रही तो अच्छा देखिए माजून आर के अरप खा रहे हैं मतलब यूनानी दवा खा रहे हैं और फायदा भी आपको नज़र आने लगा तो जिन लोगमको एक दो महीने खानी है वो यूनानी दवा नहीं ले पांच-छे महीने चाहिए हैं यूनानी दवा के इस्तिमाल को कुछ लोग एक ही बार लेकर सोच लेते हैं हमें फाइदा हो जाना चाहिए फाइदा हो भी जाता है किसी किसी को लेकिन फाइदा होने के बावजूद पांच-छे महीने अगर युनानी इलाज किया जाए तो आप मुद्दतों के लिए परफेक्ट रहते हैं तो फाइदा तो आपको शुरू हो गया और यह जो छोटी मोटी तकलीफ हैं यह तो चली जाएंगी जैसे जैसे आपकी तबीत अच्छी होगी कभी गला ठीक होगा कभी फेपड़े ठीक होगे यानि लंग्स ठीक होगे कभी सेहट ठीक होगी यह माजून हो या युनानी दवा युनानी दवा के लिए सैयम रखे तो युनानी दवा ले नहीं तो फिर आपकी वोई दवा ठीक है जो आप खाते हैं रोज खाते हैं रोज फाइदा हो जाता है ब्राना माने लेकिन यह बात कहना बहुत जरूरी है कि युनानी वालों को एक से जादा बार दबा लेने पड़ेगी और पाच्छे महीने हमें दे तो अच्छे रिजल्ट की उम्मीद रख सकते हैं तो चलिए जो बाते यहां पर हकीम सहाब ने आपको बताई हैं अगर आप उन पर गौर फर्माएंगी तो जरूर आप अपने आपको समझ पाएंगी अपने ट्रीटमेंट को समझ पाएंगी दर्श को देखिए जब आप हमसे जुड़ते हैं हमारी कारकरम से जुड़ते हैं गरेलू उपचार आप लोग जानते हैं, युनानी पद्धिती से जब आप लोग जुड़ते हैं, तो आपको एक समय देना होगा, जहां 10 साल, 15 साल, 20 साल आपको एक मर्ज जकड कर रखता है, और जिससे पार पाना आपके लिए मुश्किल हो जाता है, तो वहां आपको युन स्कॉलर से आरुन हमारे साथ जुड़े हैं, स्वागत है आरुन आपका, हालो, हां जी आरुन सवाल कीजिए, जी हां, राकिम जी बात करनी हैं, जी आरुन भाई आदाब, फर्माई क्या सेवाई, आदाब, आदाब, आज़िजा हम जे चाहते हैं कि फुलसी प्लस और एके एक एर, जी, जी साथ, इसके बारे, मंगवाना चाहते हैं, नहीं हाँ, आती रहती है, मारे आज़िए, अच्छा, कुछ पूछना है आपको इसके बारे में, नहीं सार, किस मर्ज में काम मर्लब किसमें करेंगी, दोरों एक ही में करेंगी, आदिखें, ये युनानी हो जाता है, कि बीमारियों से खुद ही लड़ने वाला हो जाता है, यापको कोई बीमारी चल रही है, तो आपके अंदर जो इम्मूनिटी यानि रोप, पिट्ती रोधा शक्ती आ गई, तो पिर आप खुद लड़ते हैं, युनानी कोई आपको सपोर्ट नहीं करती है, बस तो वो फाइदा उनको ये डारेक्ट नहीं दे रही, बलके इंडारेक्ट में उनकी इम्मूनिटी को बुस्ट अप करती है, युनानी की बहुत सारी दवाएं हैं, और ये भी आपकी इम्मूनिटी को बुस्ट अप करेगी, और बाकी बीमारी आपकी उससे खुद ठीक होत या कुवते मुदाफियत हम कहते हैं, वो बढ़ जाती है, आज पूरी दुनिया को इसकी जरुरत पड़ गई, और युनानी हमेशा से कहता है कि अपनी इम्मिनिटी को चबान रखिये, बिल्कुल नेक्स कॉलर है, कृष्णा गुपता जैपूर से हमारे साथ स्वागत है आप से संपर्ख हमारा नहीं हो पा रहा है, कोई बात निया पिर से संपर्ख साथने का प्रियास कीजेगा, नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ जुड़ गई है, सुधा स्वागत है सुधा आपका, हैलो, हाँ जी बताईए, हाँ जी, मैं हकीम जी से बात करना चाहूं जी, सुधा जी क्या है, क्या परेज, क्या दवाई, क्या चले, इसकी दवाई बताओ मुझे, आप अपनी उमर बता दीजे, मैं दवाई बता दूँआ, मेरी उमर है 62, 62, जी देखिए, यूरिक एसिड एक किसम का नमक है, और ये हमारी किड्नी की जिम्मेदारी है, कि वो इस यूरिक को जितनी जरुवत है, इतना रोके, और बाकी को पशाब के जरीए निकाल दे, ये किड्नी की जिम्मेदारी है, लेकिन जब ये अपना अमल सही नहीं करती, किड्नी, तो यूरिक एसिर बढ़ता है, और हमारे जिसम में वो खुजली भी करता है, और दर्द भी करता है, जो पानी पिए है, गरम पानी पिए है, दो लीटर रोदाना सकता है, तो बगहर दवाके भी आप ठीक हो सकते हैं, अच्छा एक एलाज ये है कि ये हैं कि अलसी लीजेए चार सो गराम, चार सो गराम अलसी, हलका सा भून लीजे इसे, और इसका पॉरटर बना लीजे, चार सो गौन मौरिंगा और दस गिराम से बीज गिराम इसमें जो खाने का सोड़ा आपके किचन में है वो मिक्स कर दीजे और रोज आना आप एक चमश खाये सुबा और शाम तीन चार गिराम तो यह जो मैंने चार पांश सो गिराम मैटेरिल बताया है यह खतम होते होते आपको फाइदा होना मुमकिन है